हेलो मेरे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। एक बार फिर से आप लोग सभी का हमारे यूट्यूब चैनल EDUFIBER पे स्वागत है। एकदम छक्का मारते हुए स्वागत है मेरे दोस्तों, क्योंकि मैं चाहता हूं इस बार झारखंड के बीच में छक्का मारना, और मैं खुद नहीं तुम्हें भी मरवाऊंगा। कैसे? तो इस तरह से तैयारी करके, कैसे करके, ऐसे करके, क्योंकि तुम लोग को पता है कि नहीं कि हमारे यूट्यूब चैनल पे डेली आठ से दस वीडियो अपलोड हो रहे हैं। किसके लिए? तो झारखंड पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए। तो लेट किस बात की मेरे दोस्तों, जल्दी जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल EDUFIBER पे जाओ और वो आठ से दस वीडियो को डेली देख डालो और लगाओ एकदम तूफानी में क्या प्रैक्टिस करो, एकदम क्या तूफानी में प्रैक्टिस और उड़ा दो झारखंड पॉलिटेक्निक को। अगर रैंक लेना चाहते हो एक से लेकर सौ तक, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल में जितने भी अपलोडेड वीडियो हैं झारखंड पॉलिटेक्निक से रिलेटेड एक एक करके देख डालो। और अगर तेरा रैंक एक से सौ में नहीं आए तो मुझे बोलना, अगर ईमानदारी से तुम वीडियो को शुरू से अंत तक देख डालो, नहीं आए तो मुझे बोलना। चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं, निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का उपयोग किया जाता है? दृष्टि दोष कैसा है? निकट वाली। Which lens is use for myopia? बोला है अवतल यानी कि कॉनकेव, द्विफोक्सी यानी बाईफोकल, बेलनाकार यानी कि सिलेंड्रिकल, उत्तल यानी कि कॉन्वेक्स। तो भाई निकट दृष्टि दोष है, निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट की तो वस्तु देखती है, दूर की वस्तु को देखने में परेशानी होती है, और दूर को देखने के लिए हम लोग अवतल लेंस के चश्मे का उपयोग करते हैं। यानी option number A will be the right answer of this question my dear students. चलिए क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं। मानव नेत्र के लिए दृष्टि का अस्थायित्व होता है। The persistence of vision for human eye is कितना होता है? परसिस्टेंस ऑफ विजन एक बटा दस सेकेंड होता है, एक बटा छह सेकेंड होता है, एक बटा सोलह सेकेंड होता है, या एक बटा अठारह सेकेंड होता है। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले, जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर होगा option number B will be the right answer, एक बटा सोलह सेकेंड होता है। कितना होता है? एक बटा सोलह सेकेंड। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं मेरे भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह बोला है कि तारे के टिमटिमाने का कारण क्या है? तारा टिमटिमा रहा है बेटा, अभी बताया था कि जब कभी भी चेंज इन पोजीशन की बात करेगा सीधे मारना है रिफ्रैक्शन। देखते हैं the twinkling of stars is due to वायुमंडलीय परावर्तन है ना, एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन, कुल परावर्तन या टोटल रिफ्लेक्शन, वायुमंडलीय अपवर्तन यानी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन या कुल अपवर्तन यानी कि टोटल रिफ्रैक्शन। तो इसका राइट आंसर होता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, यानी कि option number C will be the right answer of this question. तो तारे क्यों टिमटिमाते हैं आपने अभी देख लिया, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह में आते हैं, कहता श्वेत प्रकाश वर्णक्रम में किस रंग की किरण का विचलन अधिक होता है? सबसे ज्यादा विचलन किसका होता है हमसे पूछा गया है। The deviation of which colour of ray is the Maximum in white light spectrum. किसका? लाल रेड, हरा ग्रीन, येलो पीला, जो भी है, बैगनी वायलेट। बताओ क्या इसका आंसर होगा? तो आप लोग सभी को पता है कि श्वेत प्रकाश के प्रकीर्णन में सबसे ज्यादा जो विचलन होता है वो वायलेट की होती है, यानी कि D will be the right answer of this question my dear students. No late no wait, सीधे चलेंगे अगले क्वेश्चन में, क्योंकि मैं आप लोगों को करवाना चाहता हूं झारखंड में टॉप किसमें, तो पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जामिनेशन 2023 में। तो 23 में टॉप करवाने के लिए टॉप लाइक पढ़ाना भी पड़ेगा ना, केवल बोलने से टॉप थोड़ा हो जाएगा, उसके लिए वैसा कंटेंट देना पड़ेगा, वैसा पढ़ाना पड़ेगा और तुम लोगों को वीडियो को शुरू से अंत तक देखना पड़ेगा, तभी ऐसा हो सकता है, अदरवाइज कोई चारा नहीं है मेरे दोस्तों। और मैं चाहता हूं तुम्हें पॉलिटेक्निक में टॉप करवाऊं और भी रैंक लाऊं एक से हंड्रेड तक। ऐसा तभी हो सकता है जब जाके हमारे यूट्यूब चैनल पे जितना भी वीडियो पड़ा हुआ झारखंड पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2023 का, सबको एक एक करके देख डालो, नहीं आए तो मुझे बोलना। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 पढ़ते हैं। कहा गया है कि तालाब का जल कम गहरा दिखाई देने का कारण है, क्या है भाई? A pond of water appears less deep due to परावर्तन रिफ्लेक्शन, विवर्तन डिफ्रैक्शन, अपवर्तन रिफ्रैक्शन, ध्रुवण यानी कि पोलराइजेशन। क्या इसका राइट आंसर होगा? कम गहरा दिखाई देना। बेटा चेंज इन पोजीशन की बात हो रही है मेरे दोस्तों, change in position, change in position क्या आंसर दोगे? अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन, यानी रिफ्रैक्शन कहां पे है? तो option number C will be the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 15 हो गया, क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 बोल रहा है कि टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है, टिंडल इफेक्ट सोज, क्या सोज करता है? प्रकाश का परावर्तन रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का विक्षेपण डिस्पर्सन ऑफ लाइट, प्रकाश का अपवर्तन रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का प्रकीर्णन स्केटरिंग ऑफ लाइट। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले, मेरे बच्चे, जो टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है वो प्रकाश का प्रकीर्णन, यानी कि option number D will be the right answer मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे बच्चे। हाँ, ये अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर बनता है वह है, क्या है भाई? The part of eye where image is formed is cornea, है ना, रेटिना, पुतली या आइरिस, क्या होता है? तो आप लोग को पता है कि हमारी आंखों में जिस भाग पर प्रतिबिंब बनता है उसे रेटिना के नाम से जानते हैं, रेटिना के नाम से जानते हैं। और रेटिना पे जो बने प्रतिबिंब होते हैं वो वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा होता है, ठीक है ना मेरे दोस्त। तो यहां पर आंसर हो जाएगा 17 का बी नंबर। सीधे अब आएंगे 18 पे, कहां पर आएंगे? 18 पे। 18 में क्या बोल रहा है? The blue colour of the sky and the reading of sun.
at sunrise and sunset is caused due to, आकाश का नीला रंग और सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य के लाल रंग का कारण क्या होता है, है ना। कारण पूछा है, प्रकाश का विकिरण, परावर्तन, थर्मल प्रभाव या वायुमंडलीय विवर्तन, है ना। Scattering of light, reflection, thermal effect या एटमॉस्फेरिक डिस्ट्रैक्शन। तो आप लोगों को पता है कलर से संबंधित है। किससे संबंधित है? कलर से। कलर से संबंधित अगर क्वेश्चन पूछा जाए, जैसे आकाश का नीला रंग, समुद्र का गहरा दिखाई, समुद्र का नीला रंग, अगर रंग से पूछा जाएगा मेरे दोस्त तो तुम क्या देना आंसर? स्केटरिंग ऑफ लाइट, यानी प्रकाश का विकिरण, यानी कि option number A will be the right answer of this question. Question number 19 पे आते हैं और क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं क्या कह रहा है। कहता है कि if an object reflects all colour, सारे कलर को क्या कर रहा है? रिफ्लेक्ट्स कर रहा है, and absorbs none it will, यदि कोई वस्तु सारे रंग परिवर्तित कर देती है और कोई भी रंग अवशोषित नहीं करती है, यह किस रंग की होगी? काली होगी यानी कि ब्लैक होगा, सफेद होगा यानी कि व्हाइट होगा, पीली होगी यानी कि येलो होगा, नीली यानी कि ब्लू। कैसी होगी भाई? तो जो सारे कलर को अवशोषित कर लेती है उस वो तो काला दिखाई देती है, लेकिन यहां पर बोल रहा है किसी भी कलर को अवशोषित नहीं कर लेती है, तो इसका मतलब वो कैसी दिखाएगी? सफेद दिखाई देगी। यानी option number B will be the right answer of this question my dear students. No late no wait, जल्दी से चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर क्या है। बोला है कि आंख का अच्छी पटल, अच्छी पटल का मतलब होता है नेत्र पटल, और नेत्र पटल यानी कि retina, retina of the eye is क्या होता है भाई? तो प्रकाश का संवेदन पटल होता है, लेंस होता है, वस्तु होता है या छिद्र होता है, यानी लाइट सेंसिटिव स्क्रीन है या लेंस है या ऑब्जेक्ट है या अपर्चर है। तो आप लोगों को पता है कि रेटिना एक स्क्रीन है जिसपे किसी वस्तु का इमेज हमारी आंखों पर जाकर बनती है, यानी कि यहां पर option number A will be the right answer of this question. No late no wait, चलते हैं सीधे अगले क्वेश्चन पर, क्योंकि लगाना है एकदम झारखंड पॉलिटेक्निक को धुआं धुआं कर देना है, एकदम बर्बाद कर देना है और तुम्हारी रैंक एक से लेकर सौ तक ला देना है। और ये मैं करता हूं वादा, क्योंकि मैं करता हूं तुम लोगों को पढ़ाता हूं पहले से ज्यादा। तो क्या कहा गया है? द अमाउंट, अरे रे रे भाग गया भाग गया, कहां कहां, यहां यहां। कहता कि the amount of light entering the human eye is control by, मानव नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा द्वारा नियंत्रित की जाती है। किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? परितारिका यानी कि आइरिस, श्वेत पटल यानी कि कॉर्निया, दृष्टि पटल यानी कि रेटिना, आंखों की पुतली यानी कि पुपिल। किसके द्वारा कंट्रोल की जाती है मेरे भाई? तो बोलोगे सर आपका आंसर हो जाएगा option number D will be the right answer, यानी कि पुतली के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 हो गया, बाईस है, बाईस पे आते हैं मेरे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 22 बोला गया है the change in focal length of an eye lens is caused by the action of the, आंख के लेंस की फोकल लंबाई में परिवर्तन किसके क्रिया के कारण होता है? किसके क्रिया के कारण होता है? पुतली यानी कि पुपिल, अच्छी पटल यानी कि रेटिना, सिलियरी मांसपेशी यानी कि सिलियरी मसल्स, है ना, आयरिस यानी कि इरिस। क्या है बताइए, किसके कारण होता है आपको फोकल लंबाई में चेंज? तो इसका राइट आंसर होगा option number C will be the right answer of this question. Question number हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर तेईस पे। ये रहा क्वेश्चन नंबर तेईस, बोलता है किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? आप लोग को बताइए कैसा प्रतीत होता है, है ना। How does the sky appears to an astronaut? नीला यानी कि ब्लू, काला यानी कि ब्लैक, रेड यानी कि लाल, इनमें से कोई यानी कि नन ऑफ दीज। आप लोग को पता होनी चाहिए कि अंतरिक्ष यात्री को जो अंतरिक्ष में जो आकाश दिखाई देता है मेरे दोस्त, वो कैसा दिखाई देता है? काला, यानी कि option number B will be the right answer of this question. ना लेट करेंगे ना वेट करवाएंगे, सीधे चलेंगे क्वेश्चन नंबर चौबीस पे, क्योंकि मुझे निकलवाना है अपने बच्चे को झारखंड पॉलिटेक्निक। क्या निकलवाना है? झारखंड पॉलिटेक्निक, और झारखंड में दिलाना है एक से लेकर हंड्रेड तक का रैंक। तो आप बच्चे आप किस बात की इंतजार कर रहे हो? जल्दी जल्दी से हमारे EDUFIBER, जल्दी जल्दी आप लोग जाके EDUFIBER यूट्यूब चैनल को क्या कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और वहां पर झारखंड पॉलिटेक्निक से पढ़े जितने भी वीडियो है सबको शुरू से अंत तक देख डालिए, और आपका रैंक अगर सौ से नीचे ना आए तो मुझे बोलना। बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? हमसे पूछा है नेत्र का रंगीन भाग, यानी which of the following is the coloured part of the eye. Colour part of eye कौन होता है? पहला ऑप्शन है कॉर्निया, रेटिना, परितारिका यानी कि आयरिस, पुतली यानी कि पुपिल। तो राइट आंसर क्या होगा? जो आयरिस होता है ना वो नेत्र का कलर भाग होता है मेरे दोस्तों, यानी कि option number C will be the right answer of this question. Okay my dear, मजा आ रहा है कि नहीं? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ किसका कितना सही सही हुआ, अभी तक किसका कित, कितना सही सही हुआ है कमेंट बॉक्स से ये जरूर बताना, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं आप लोग को पहले से ज्यादा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे चलेंगे, ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे, अपने बच्चे को सीधे झारखंड पॉलिटेक्निक में एडमिशन दिलवाना है, उसके लिए पढ़ाना पड़ेगा मस्ती से और तंदुरुस्ती से। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखते हैं। पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है? Which controls the size of pupil. पहला ऑप्शन है पचमावी, पचमावी मांसपेशियां, दूसरा रेटिना, परितारिका, नेत्र lens, ciliary muscles, retina, iris, eye lens. कौन कंट्रोल करता है मेरे दोस्तों? तो कौन कंट्रोल करता है? तो वो करता है सिलियरी मसल्स, यानी कि option number A will be the right answer of this question. Okay my dear, मजा आ रहा है कि नहीं कमेंट करके बताओ तुम्हें, और लग रहा है कि नहीं अगर इसी तरीका से आपके लिए हम डेली दस दस वीडियो अपलोड कर दे तो क्या झारखंड पॉलिटेक्निक नहीं निकल जाएगा? एक बार जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं, जितने बच्चे रिकॉर्डेड वीडियो को देख रहे हैं मेरे दोस्तों, या लाइव देख रहे हैं, जो भी देख रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताना मेरे को कि अगर इसी तरीका से अगर दस दस वीडियो हम डेली अपलोड कर दे तो आने वाले पांच सात दिन के अंदर साठ से सत्तर वीडियो अपलोडेड हो जाएंगे। और अगर साठ से सत्तर वीडियो तुम देख लेते हो तो क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम झारखंड पॉलिटेक्निक टॉप कर जाओगे दो हजार तेईस में? क्या तेरा एडमिशन झारखंड के सरकारी कॉलेज में पॉलिटेक्निक में नहीं हो जाएगा? एकदम हो जाएगा मेरे दोस्तों। मैं क्योंकि काफी दिनों से पढ़ाता आ रहा हूं और मुझे अपना अनुभव का पता है कि कैसे बच्चे को पढ़ाना चाहिए और कैसे उसे टॉप करवाना है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग छब्बीस पे आते हैं, ना लेट करते हैं ना वेट करवाते हैं अपने बच्चों को।
ये रहा क्वेश्चन नंबर 26, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? कांच की सिल्ली, अवतल दर्पण, उत्तल लेंस या prism. What is use to obtain spectrum? Glass block, concave mirror, convex lens या प्रिज्म। तो स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए हमें यूज करना पड़ता है किसका? प्रिज्म का, यानी कि option number D will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर अगला आते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 27, आंख के लेंस की वक्रता त्रिज्या को नियंत्रित करती है, कौन करती है भाई? The radius of curvature of the lens of eye is control by, किसके द्वारा कंट्रोल होता है मेरे प्यारे मित्र? पक्ष माभी मांसपेशियां, दृष्टि पटल, परितारिका, पुतली, रेटिना, आइरिस, पुपिल और सिलियरी मसल्स, किसके द्वारा कंट्रोल होता है? तो आपके राइट आंसर हो जाएंगे प्यारे मित्र option number A will be the right answer of this question. ठीक है, तो इस प्रकार से आपका मैं है ना 27 क्वेश्चन करवा दिया है और 27 क्वेश्चन Physics का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगले सेशन में लेके आऊंगा बेटा, वीडियो का भंडार लगा दूंगा EDUFIBER यूट्यूब चैनल पे। किस पे भंडार लगा दूंगा? EDUFIBER यूट्यूब चैनल पे। आप जाके सीधे वीडियो को शुरू से अंत तक देखना। मैं झारखंड पॉलिटेक्निक का क्या करूंगा, एक प्लेलिस्ट बनवा दूंगा अपने यूट्यूब चैनल पे, एक प्लेलिस्ट बना दूंगा मेरे दोस्त, एक प्लेलिस्ट बना दूंगा सिर्फ किसका, तो झारखंड, झारखंड पॉलिटेक्निक का, झारखंड पॉलिटेक्निक, झारखंड पॉलिटेक्निक का एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, है ना। 2023 का जो झारखंड पॉलिटेक्निक का Exam होने वाला है, इसका एक प्लेलिस्ट बना दूंगा एकदम स्पेशल सा। आप लोग का काम क्या है, उस प्लेलिस्ट में जाना, वीडियो को देखना और देखने के बाद जब Exam देके आओगे 30 तारीख को तो बोलोगे तुम कि सर सच में जितना भी वीडियो था ना सर, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो था और मैंने देखा और मेरा रैंक ये रहा। नहीं बोलोगे तो मुझे बोलना। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं। तुरंत बाद मिलेंगे, तुरंत बाद मिलेंगे आपको एक नए वीडियो के सेशन के साथ। Thank you, bye bye.